अगर शंकर भगवान के साथ आप होली खेल रहे हो तो चंदन का पानी शंकर भगवान को चढ़ाइए, अष्टगंध का जल भगवान शिव को चढ़ाइए। गया है, शिव मंदिर में जाना है, चंदन का जल शिव जी को एक।
जय श्री कृष्णा। होली की हार्दिक शुभकामनाएं। इस रंग भरी एकादशी पर हम करेंगे रंगों से कुछ ऐसे उपाय जिससे कि हम सभी नारायण के रंगों में रंग जाएंगे। तो जानते हैं कि रंग भरी एकादशी 2024 मार्च में 20 तारीख को है, यानी कि कल। तो कल है रंग भरी एकादशी। तो रंग भरी एकादशी के दिन ठाकुर जी को जरूर ही रंग यानी अबीर गुलाल उनको चरणों में लगाएं, उनके गालों में भी लगाएं और आप अपनी खुशियों में चार चांद लगाएं। मान्यता है कि ठाकुर जी को गुलाल लगाने से हमारे जीवन में भी गुलाल भर जाता है, यानी रंग भर जाता है, हमारा जीवन रंगीन बन जाता है। तो कौन नहीं चाहता कि उसके जीवन में रंग ही रंग हो, उसका जीवन खुशहाल हो। अगर चाहते हैं तो ज़रूर ठाकुर जी को कल पीला गुलाल आप लगाएं, जिससे कि ठाकुर जी अपनी प्रसन्नता और देखिएगा कैसा पीला गुलाल में ठाकुर जी की सूरत चमकती हैं। और आप हमें अपना ठाकुर जी की किस तरीके से होली मनाते हैं वो आप हमें इंस्टाग्राम पर फ़ोटो भी शेयर कीजिएगा। मुझे बहुत अच्छा लगता है कोई भी ठाकुर जी का सेवा करता है, डिफरेंट तरीकों से उनको मनाता है, अपना प्यार जताता है। यहीं पर आप और हम सभी रंग भरी एकादशी से लेकर होली तक पाँच दिन की जो ये तिथि है, इस तिथियों में शंकर भगवान को भी हम रंग चढ़ाते हैं। शंकर भगवान से होली हम कैसे खेलेंगे? शंकर भगवान से होली खेलने के लिए हमें एक लोटे में जल लेकर उसके अंदर गुलाल डालेंगे, यानी कि अष्टगंध डालेंगे और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम कहकर शंकर भगवान पर अभिषेक कर देंगे। तो इस तरीके से हम अपने प्यारे से भोले बाबा के साथ हम रंग खेलते हैं। और आप बताइएगा आप कैसे खेलेंगे। इस तरीके से महाराज जी प्रदीप मिश्रा जी ने बताया है कि शंकर भगवान के साथ हमें किस तरीके से होली खेलनी है। आप सभी हमारे शॉर्ट्स वीडियो पे भी ज़रूर आइएगा, क्योंकि बहुत ही सुंदर तरीकों से हमने शंकर भगवान के साथ रंग खेलना शुरू कर दिया है। एक और ख़ास खबर, रंग भरी एकादशी के दिन ही मान्यता है कि शंकर भगवान माता पार्वती को अपने पहली बार भ्रमण कराने काशी लेकर गए हुए थे। तभी से शंकर भगवान को अबीर भी चढ़ता है और गुलाल चढ़ता है। इसी दिन से हम सभी इस तिथि को रंग भरी एकादशी कहते हैं। कल है रंग भरी एकादशी का व्रत रखकर पूरे विधि विधान से विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की उपासना होगी। हर महीने की कृष्ण पक्ष में और शुक्ल पक्ष की एकादशी तिथि भगवान विष्णु को समर्पित है, हम सभी जानते हैं। रंगभरी एकादशी पर मान्यता है कि कुछ उपाय कर लेने से श्री हरि का आशीर्वाद मिलने के साथ साथ सुख में वृद्धि होती है। इसलिए 20 मार्च को अपनी राशि अनुसार भी हम रंगभरी एकादशी पर ये उपाय कर सकते हैं। तो रंगभरी एकादशी पर ये उपाय में मेष राशि वाले लोग रंगभरी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को गंगा जल से अभिषेक करें और उसमें पीला चंदन डालकर आप ठाकुर जी को नहलाएं या लगाएं, जिससे कि आपको एकादशी पर आपके जीवन में खुशियाँ ही खुशियाँ मिलेंगे। वहीं पे वृषभ राशि विष्णु जी को आशीर्वाद पाने के लिए वृषभ राशि के लोग ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें और पीला चंदन ही लगाएं। इसी तरीके से आपको मिथुन राशि वाले मिथुन राशि के लोग रंग भरी एकादशी पर भगवान विष्णु को बेसन की लड्डू का भोग लगाएं। अगर आप व्रत कर रहे हैं तो आप न खाएं, आप अपने परिवार में बांटें। वहीं पर कर्क राशि के लोग श्री हरु हरि की कृपा पाने के लिए उन्हें कर्क राशि के लोग को यानी रंगभरी एकादशी के दिन भगवान विष्णु को पीले रंग के पुष्प चढ़ाए, जो कि इस मौसम में खूब मिल रहे हैं। वहीं पे सिंह राशि के लोग भी रंग भरी एकादशी के दिन और सिंह राशि के लोग भी भगवान विष्णु को गुड़ का भोग लगाएं और पंचामृत से अभिषेक कराएं। कन्या राशि के लोग भगवान विष्णु की असीम कृपा पाने के लिए पीला चंदन लगाएं। तुला राशि के लोग रंगभरी एकादशी के पावन पर्व पर कच्चे दूध और गंगा जल से भगवान विष्णु का अभिषेक जरूर करें, उनकी विधिवत पूजा करें। वृश्चिक राशि के लोग दही और शहद से भगवान विष्णु की अभिषेक करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। ये थी 20 मार्च को आमलकी रंग भरी एकादशी। अब आपने पूजा और जान लिया और ये उपाय भी जान लिया। इसी तरीके से धनु राशि के लोग भी रंग भरी एकादशी के दिन श्री हरु हरि को पीले रंग के फूल और वस्त्र अर्पण करें। मकर राशि रंग भरी एकादशी के दिन विष्णु जी का आशीर्वाद पाने के लिए रास के लिए विष्णु चालीसा का पाठ भी करें। कुंभ राशि के लोग रंग भरी एकादशी के दिन विष्णु भगवान को गुड़ और चने की दाल का भोग लगाना चाहिए और हल्दी की गांठ चढ़ानी चाहिए। और इंतजार हुआ खत्म मीन राशि वाले का, तो रंग भरी एकादशी पर भगवान विष्णु का आशीर्वाद पाने के लिए मीन राशि के लोग ओम नमो भगवते नमः का मंत्र का जाप करना चाहिए।
तो होली से रिलेटेड आपको इस रंग भरी एकादशी पर जानकारी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और पाँच दिन कल से यानी रंग भरी एकादशी से होली तक आप ठाकुर जी को नित्य अलग अलग रंगों से रंग लगाइएगा अपने राशि के अनुसार और अपने जीवन को खुशहाल बनाइएगा। जय श्री कृष्ण, राधे राधे। फिर मिलते हैं एक नए विषय के साथ।